तो हेलो यार, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं NANO MACHINE का एपिसोड नंबर थ्री। अगर आपने इससे पहले के एपिसोड नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके देख लीजिए। अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
एपिसोड थ्री की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि डिमॉन कल्ट में बहुत सी फैमिलीज आया करती है, बट कुछ ही उसमें इंपॉर्टेंट है, जैसे कि है dark clan, sword clan, spring clan, poison clan, sound clan and blade clan.
और ये क्लैन एक दूसरे से बंधे हुए हैं। इनमें से एक क्लैन को एक दूसरे क्लैन की लड़की से शादी करनी होगी और अगर उनके बच्चे हो जाते हैं और वो कुछ चीज़ें समझने लायक होते हैं तो उन्हें डिमोनिक अकेडमी में भर्ती किया जाता है।
और
डिमोनिक अकेडमी हर दस साल में खुलती है और वहाँ के जो मैजेस्टिक हेड होते हैं वो उनमें से किसी एक बंदे को चुनते हैं जो सबसे ज़्यादा शानदार हो। और वहाँ पे कोई एक प्रिंस नहीं होता, वहाँ ऐसे बहुत प्रिंस होते हैं। तो ये फ्लैशबैक खत्म होने के बाद हम वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ पर EPISODE 2 खत्म हुआ था और वहाँ प्रिंस शियोन कहता है,
इसका मतलब मैं एक इविल गॉड नहीं हूँ, मैं एक मशीन मास्टर हूँ।
ये सारी बातें प्रिंस शियोन अपने मन में बोल रहा होता है और सोचता है कि जो डॉक्टर ब्रिक है, मतलब ये बूढ़ा आदमी, ये पॉइजन क्लैन से बिलोंग करता है, अगर मैं इसको ये बात ना बताऊं तो अच्छा रहेगा। और तभी डॉक्टर ब्रिक कहता है कि शायद ज़रूर किसी ने प्रिंस शियोन की मदद तो ज़रूर करी है। और तभी NANO MACHINE प्रिंस शियोन के अंदर से मन में कहती है कि यहाँ पर मुझे कोई भी डिटेक्ट नहीं कर सकता। तभी वो पास में खड़ा हुआ आदमी कहता है कि थैंक यू डॉक्टर ब्रिक, अच्छा है आप यहाँ तक आए, चलिए मैं आपको बाहर छोड़ देता हूँ। तभी डॉक्टर ब्रिक कहता है नहीं मैं चला जाऊंगा। तभी डॉक्टर ब्रिक सोचने लगता है कि ये तो मार्शल आर्ट्स में जीरो बट्टा सन्नाटा था, अभी तो हमने इसको वहां से निकाल दिया था और ये रातों रात इतना चेंज हो चुका है कि ये मार्शल आर्ट्स में मास्टर बन सकता है। तभी डॉक्टर ब्रिक कहता है कि वैसे भी ये लॉर्ड का नाजायज बेटा है, कहीं ये पहले नाटक तो नहीं कर रहा था कि इसे मार्शल आर्ट्स में कुछ भी नहीं आता। तभी प्रिंस योंग मन में कहता है,
लगता है अभी भी डॉक्टर बिग को कुछ पता नहीं चला है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और अगर मैं अभी जिंदा हूँ तो कुछ मकसद के लिए ही जिंदा हूँ। अच्छा है जोंग मेरी इतना ध्यान रखता है।
अब हमें ये तो पता चल चुका है कि जोंग इस आदमी का नाम है। ये हमारे प्रिंस जियोन को रोकते हुए कहता है कि पहले आपको नहा लेना चाहिए, आप में से बहुत बदबू आ रही है। तभी हमारा प्रिंस जियोन शर्मा जाता है और कहता है कि हाँ बिल्कुल। तो अभी हमारा प्रिंस जियोन बाथ टब में बैठा हुआ होता है और कहता है कि NANO MACHINE. तभी NANO MACHINE में से आवाज आती है यस मास्टर। प्रिंस जियोन पूछता है कि तुमने मेरी बॉडी को पहले सेल्फ हीलिंग मोड में डाल दिया था, वो चीज़ क्या है? तो NANO MACHINE बताती है ये हमारे शरीर के अंदर और बाहर की चोट को जल्दी से ठीक कर देती है। तभी प्रिंस जियोन सोचता है कि अगर मैं ये चीज़ अभी ट्राई करूँ तो ये हो जानी चाहिए। तभी NANO MACHINE कहती है यस। तभी प्रिंस जियोन अपना हाथ काटता है, कुछ और नहीं, और वो जोर से चिल्लाता है। तभी nano machine self healing mode start कर देती है और तभी प्रिंस जियोन का हाथ जल्दी से ठीक भी हो जाता है। प्रिंस जियोन कहता है कि अभी ये सब मेरे सामने हुआ, पर तभी पता नहीं क्यों मुझे इस पे विश्वास नहीं हो रहा। तभी प्रिंस जियोन पूछता है कि NANO MACHINE तुमने मेरे दिमाग में जो भी फंक्शन भेजे हैं क्या मैं उसे ट्राई कर सकता हूँ? NANO MACHINE कहती है कि उसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं आप उसका इस्तेमाल जरूर कर सकते हैं। तभी प्रिंस जियोन सोचता है कि मैं नहाने के बाद ये चीज जरूर ट्राई करूंगा और तभी प्रिंस जियोन देखता है कि उसकी भाई चेस्ट एब्स सब एकदम मस्कुलर हो जाती है। तभी प्रिंस जियोन पूछता है नैनो से कि क्या ये तुमने करा है? तो NANO MACHINE कहती है कि बिल्कुल हाँ मैंने ही कराया। वहाँ से कोई फीमेल बुढ़िया दादी आती है और कहती है कि प्रिंस चियोन मैं तुम्हें यहाँ तैयार करने आई हूँ। तभी प्रिंस चियोन कपड़े पहन लेता है और NANO MACHINE से पूछता है, जो भी कुछ मैंने इन किताबों से सीखा है ना तुम्हारे सामने तो वो सब बेकार लगता है, तुम बताओ नैनो कि मुझे अब क्या करना चाहिए। तभी नैनो कहती है कि इनमें से एक किताब उठाओ और उसके पन्ने पलटो। तभी प्रिंस चियोन कहता है कि एक मार्शल आर्ट्स की किताब है जो कि ब्रीथिंग मेथड से हमारे दिमाग और शरीर को कंट्रोल करना सिखाती है। तभी प्रिंस चियोन कहता है कि क्या मैं ये स्टार्ट करूँ? तो NANO MACHINE कहती है हाँ। और तभी प्रिंस चियोन जल्दी जल्दी पेपर पलटने लगता है और तभी हमारी NANO MACHINE जो उस बुक को स्कैन करने लगती है और कहती है कि मास्टर मैं अभी आपके पास ये फाइल सेंड कर रही हूँ। प्रिंस चियोन हाँ बोल देता है और तभी भैया प्रिंस चियोन को झटके लगने लगते हैं पूरे शरीर में, जोर जोर से वो थोड़ा बहुत चिल्लाता भी है और तभी प्रिंस चियोन कहता है, तभी प्रिंस चियोन को थोड़ा उल्टी जैसा लगता है बट उसे उल्टी नहीं होती। तभी प्रिंस चियोन कहता है कि ये मुझे क्या हुआ? तो नैनो बताती है कि फाइल सेंड हो चुकी है, अगर आप उस बुक के बारे में सोचोगे तो आपको पूरी नॉलेज मिल जाएगी उस बुक के बारे में। और तभी प्रिंस चियोन उस बुक के बारे में सोचने लगता है और उसे वर्ड टू वर्ड वो हर चीज पता चलती है जो उस बुक में है, वो भी करेक्शन के साथ। प्रिंस चियोन कहता है कि मैं तुमसे बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हुआ हूँ NANO MACHINE. तभी प्रिंस चियोन कहता है कि क्या तुमने करेक्शन की बात करी, क्या इस बुक के अंदर करेक्शन है? तो हमारा NANO MACHINE कहता है कि भाई मेरे को तो जो चीज गलती लगी मैंने उसको सही करा। तभी प्रिंस चियोन कहता है कि मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा, यहाँ के जितने भी प्रिंस हैं वो सब लोग मार्शल आर्ट सीख रहे हैं, वो भी बचपन से, उन्हें अभी तक मेरे से ज़्यादा अच्छा मार्शल आर्ट्स आता होगा, बट अब मैं उनको कॉम्पिटिट कर पाऊंगा। वैसे तो मेरे पास मार्शल आर्ट्स की ज़्यादा किताबें नहीं है, पर डिमोनिक अकेडमी में मार्शल आर्ट्स की बहुत ज़्यादा किताबें हैं, अगर मैं उन्हें पढ़ूंगा तो इस स्किल से मैं उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा जल्दी हरा पाऊंगा। तभी हमें दूसरे सीन में एक लड़का दिखाया जाता है जो कि कहता है कि मैंने इन लोगों को एक लड़के का गेम बजाने के लिए भेजा था और उस लड़के ने ही तुम लोग ऐसे पांच लोगों का गेम बजा दिया। तभी वो नीचे बैठा हुआ आदमी कहता है कि शायद उसकी किसी ने मदद करी है प्रिंस मुकैम। तभी प्रिंस मुकैम चिल्लाते हुए कहता है कि साले तूने मेरा नाम कैसे लिया? तभी मुकैम कहता है कि मुझे लगा था कि वो नाजायज है इसलिए उसे मारना आसान होगा, लगता है उसकी कोई मदद कर रहा है। मैं अपने हाथों को खून से रंगना नहीं चाहता था पर मुझे इस डीमन एकेडमी में ही उसे मारना होगा और अब बस उसका डीमन एकेडमी में आने का वेट है, बाकी तो मैं अब उसका खुद गेम बजाऊंगा। तो चलो यार एपिसोड 3 तो यहीं पर ही खत्म होता है। एपिसोड 4 बहुत ही ज़्यादा जल्दी आने वाला है, तो चैनल को SUBSCRIBE करके वीडियो को लाइक कर दो और एक प्यारा सा comment कर देना जिससे मुझे वीडियो डालने का मोटिवेशन मिले, वरना तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेट हो सकती है, इसलिए कर दो। Bye bye.